हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.1 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। सबसे पहले देखो यहाँ पे जो हमारे क्वेश्चन दे रखे हैं उनको क्या करना है, express each of the complex number given in exercise in the form of a plus iota b. तो इन क्वेश्चंस को हमें ए प्लस आर्टा बी की फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो इनको किस तरीके से लिखेंगे, जस्ट यहाँ पे कुछ नहीं करना, बस ब्रैकेट्स को सिंप्लीफाई करना है और हमारा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7, 8, 9, 10 जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से कंफर्म क्वेश्चन एग्जाम्स में आता है। तो इसको देखेंगे सिंप्लीफाई कैसे किया जाए। सबसे पहले यहाँ पे वन प्लस थ्री है, plus seven by three iota, plus में four plus one by three iota, minus को अंदर लेके जाओ, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का फोर बाई थ्री, माइनस को अंदर लेके गए माइनस का आर्टा। कर ली सिंप्लीफाई। अब क्या करना होता है, रियल पार्ट्स को अलग लिख दो और इमेजिनरी पार्ट को अलग सिंप्लीफाई कर लो। तो रियल पार्ट्स देख लो यहाँ पे कौन कौन से, ये रियल है, ये रियल वैल्यू है, और तो कोई रियल वैल्यू नहीं है, ये भी है, ये तीन रियल वैल्यू है, इनको अलग लिखो, इमेजिनरी जो आई के साथ है उनको अलग कर लो। क्या बना यहाँ पे, वन बाई थ्री प्लस में फोर प्लस फोर बाई थ्री कर दी। नेक्स्ट लिखो प्लस में सेवन बाई थ्री आर्टा प्लस में वन बाई थ्री आर्टा और माइनस में आर्टा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे फोर बाई वन मान लो, ये भी अकेली टर्म है, इसके भी अपॉन में वन मान लो, क्योंकि डिवीजन बाय वन कुछ नहीं इफेक्ट पड़ेगा। इसका एलसीएम कितना बना हमारा, थ्री, तो यहाँ पे आ गया वन प्लस में थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यहाँ पे आ गया फोर प्लस में इसका एलसीएम कितना आएगा, थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल, सेवन आर्टा प्लस में यहाँ पे आर्टा माइनस में वन थ्री जा थ्री, थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री आर्टा। बस जस्ट एलसीएम लिया है, कुछ नहीं है। और सिंप्लीफाई कर दो, ट्वेल्व और फोर कितना हो गया, सिक्सटीन और वन सेवनटीन, तो सेवनटीन बाई थ्री प्लस में सेवन और वन एट, एट में से थ्री गया फाइव आर्टा अपॉन में थ्री, ये आ गया मेरे पास answer. This is the answer in a plus iota b की फॉर्म में। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल इजीली आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर सेवन भी। नेक्स्ट बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर क्या गिवन है हमें, वन माइनस आर्टा की पावर फोर। अब भाई वन माइनस आर्टा की पावर फोर आ गया, इसको कैसे सिंप्लीफाई किया जाए। आर्टा की पावर फोर आ जाता तो सर हम इजीली कर लेते हैं। अब वन माइनस में आर्टा की पावर फोर आ गया, ऐसा तो कोई फॉर्मूला भी नहीं पड़ा हमने, तो भाई क्या करें, कुछ नहीं करना, जस्ट सिंपल है। देखो इसको वन माइनस आर्टा, इसका मैं क्या कर सकता हूं, स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं, ये चीज देखो बस। देखो वन माइनस आर्टा था, वन माइनस आर्टा, इसका स्क्वायर का स्क्वायर। देखो अगर आपके पास आर्टा की पावर फोर होती तो इसको आप ऐसे लिख देते ना, आर्टा स्क्वायर का स्क्वायर, बस वही किया मैंने, वन माइनस आर्टा का स्क्वायर का स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। अब आपको पता है यहाँ पे सबसे पहले वन माइनस आर्टा का स्क्वायर है तो इसका हम स्क्वायर इजीली ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, किसके इक्वल होता है, A square plus B square minus में टू ए बी। वो आइडेंटिटी यहाँ पे यूज कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया, वन, वन का स्क्वायर वन, फिर प्लस में आर्टा का स्क्वायर आर्टा स्क्वायर माइनस का टू इंटू ए की जगह वन पुट करेंगे, बी की जगह आर्टा पुट करेंगे, और इस सारे का क्या है हमारा कंप्लीट स्क्वायर, ठीक है। अब एक चीज ध्यान देना, देख मिस्टेक हो जाती है कुछ बच्चों से, यहां पे बी की वैल्यू माइनस आर्टा मत रखना कहीं भी, ये फॉर्मूला होता है हमारा, हमने बस वैल्यू ये साइन जो है फॉर्मूला बताने के लिए होता है, वैल्यू हमने ये और ये लेनी होती है, ये ए की वैल्यू ये बी की वैल्यू, साइन नहीं लेना होता है, ठीक है। समझ में आ गई बात, वैल्यू पुट कर दी, इसको सिंप्लीफाई करो, यहाँ पे क्या बन गया वन प्लस में आर्टा स्क्वायर, टू की मल्टीप्लाई की आर्टा से माइनस का टू आर्टा और उसका स्क्वायर। अब आर्टा स्क्वायर की वैल्यू आपको पता है किसके इक्वल होती है, माइनस वन, पुट कर लो यहाँ पे, तो क्या बन गया वन माइनस वन माइनस में टू आर्टा का स्क्वायर। अब प्लस वन से माइनस वन कैंसिल आउट हो गए, तो यहाँ पे माइनस टू आर्टा का क्या आ गया स्क्वायर। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस का फोर, और आर्टा का स्क्वायर क्या हो जाएगा आर्टा स्क्वायर, और आर्टा स्क्वायर किसके इक्वल माइनस वन, तो पुट कर लो यहाँ पे फोर इंटू माइनस वन, तो किसके इक्वल आ गया minus four. This is the answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, जस्ट हमने आइडेंटिटी यूज की और अपना आंसर फाइंड आउट कर लिया। बस सिंपल सिंपल स्टेप्स में डायरेक्ट जंप करने की कोशिश मत करना कि जल्दी से आंसर निकाल लें, स्टेप्स को फॉलो करके अगर आप क्वेश्चन करोगे तो आपको कोई भी डाउट नहीं आएगा। धीरे धीरे क्वेश्चन को सोल्व आउट करते चलो, जहां पे भी आई स्क्वायर मिल गया माइनस वन पुट करो और सिंप्लीफाई कर लो। क्वेश्चन नंबर एट आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर हमें क्या गिवन है, one by three plus three iota का क्यूब। अब इस क्वेश्चन को मैं दो मेथड बताऊंगा, जो आपको इजी लगे वो आप कर सकते हैं। एक मेथड से मैं सोल्व आउट करूंगा, दूसरे मेथड से आपने खुद से ट्राई करनी है और इसको बताना है कि सर आप मैं कि सर हमने इसको सिंप्लीफाई कर लिया या नहीं किया है। चलिए सबसे पहले मैं आपको एक हिंट बता देता हूं, उस मेथड से करना, बाकी मैं दूसरे मेथड से करके दिखाऊंगा। सबसे पहले देखो इसको मैं कैसे ब्रेक कर सकता हूं, इसको ऐसे ब्रेक कर सकता हूं, one by three plus three iota इसका square into one by three plus three iota, कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं ब्रेक। जैसे मान लिया x की पावर थ्री हो तो इसको मैं कैसे कर सकता हूं, x की पावर टू इंटू एक्स कर सकता हूं या नहीं।
बिल्कुल कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। सेम सिमिलरली मैंने इसको ऐसे ब्रेक कर दिया। अब इसको कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, यहाँ पे क्या बन गया, स्क्वायर का फॉर्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा सकते हैं और इसकी मल्टीप्लाई फिर इससे कर लेंगे बाद में, सिंप्लीफाई कर लेना। अगर आपको ये डिफिकल्ट लगता है तो यहाँ पे जस्ट आपको क्या करना है, आइडेंटिटी यूज करनी है, ए प्लस बी का होल क्यूब। अब आइडेंटिटी आपको पता है ए प्लस बी का क्यूब किसके इक्वल होती है, A cube plus B cube plus three A square B plus में three A B square. A की वैल्यू आपको पता है वन बाई थ्री है, बी की वैल्यू थ्री आर्टा है। चलिए वैल्यू पुट करते हैं और सिंप्लीफाई करते हैं इसको। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा हमारा, ए का क्यूब है, इसका मतलब वन बाई थ्री का क्यूब प्लस में बी क्या है हमारा थ्री आर्टा, थ्री आर्टा का क्यूब प्लस में थ्री इंटू ए स्क्वायर मतलब वन बाई थ्री का स्क्वायर इंटू में बी है तो थ्री आर्टा प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर है तो थ्री इंटू ए की वैल्यू क्या है वन बाई थ्री इंटू बी की वैल्यू क्या है थ्री आर्टा का स्क्वायर। वैल्यू पुट कर ली हमने, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। वन बाई थ्री का क्यूब है तो वन बाई थ्री का क्यूब क्या होगा, देखो three into three into three, three three जा नाइन, थ्री जा कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, तो one by twenty seven plus three का क्यूब क्या हो जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन आर्टा का क्यूब। यहाँ पे सिंप्लीफाई करते हैं, plus three into one by three का स्क्वायर क्या हो जाएगा one by nine into three iota plus में थ्री से थ्री कैंसिल, थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन आर्टा का स्क्वायर आर्टा स्क्वायर। ये आ गया मेरे पास वैल्यू। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं further, one by twenty seven plus में twenty seven into iota cube है, इसको मैं कैसे ब्रेक कर सकता हूँ, आर्टा का स्क्वायर इंटू आर्टा लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन से नाइन कैंसिल, तो प्लस में यहाँ पे आ गया आर्टा प्लस में नाइन आर्टा का स्क्वायर। अब iota square is equal to किसके होता है माइनस वन, पुट करेंगे इसके अंदर तो यहाँ पे क्या आ गया वन बाई ट्वेंटी सेवन प्लस में twenty seven into minus one into iota plus में आर्टा प्लस में nine into minus one, iota square की वैल्यू माइनस वन। नेक्स्ट है वन बाई ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे माइनस वन की ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का ट्वेंटी सेवन और आर्टा से मल्टीप्लाई तो माइनस का ट्वेंटी सेवन आर्टा। फिर क्या बचेगा हमारे पास प्लस का आर्टा और प्लस का नाइन और माइनस वन की मल्टीप्लाई माइनस का नाइन। ये और ये रियल वैल्यू है, इनको अलग कर लो, इमेजिनरी वैल्यू को अलग कर लो। तो यहाँ पे क्या आ गया वन बाई ट्वेंटी सेवन माइनस में नाइन, और माइनस के ट्वेंटी सेवन आइटा और प्लस वन क्या बच गया, माइनस का ट्वेंटी सिक्स आर्टा। अब इसको सिंप्लीफाई करना अपॉन वन मान के, एलसीएम कितना आ गया ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन से twenty seven cancel, one minus twenty seven को वन से डिवाइड किया ट्वेंटी सेवन और नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फोर्टी थ्री माइनस में ट्वेंटी सिक्स आर्टा। ये किसके इक्वल आ गया twenty four, two forty three में से वन गया तो माइनस का two forty two divided by twenty seven minus में twenty six iota. This is the answer. बस स्टेप वाइज चलते चलो, गलती होगी नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। बिल्कुल सिंपली हमने इसको सिंप्लीफाई कर लिया, आई स्क्वायर जहां मिला उसको हमने माइनस वन पुट किया और इसको इसका आंसर फाइंड आउट कर लिया। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर टेन क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर क्या गिवन है, माइनस का टू माइनस का आटा वन बाई थ्री आटा का क्यूब। अब ये कहोगे सर इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, ये तो क्वेश्चन नंबर नाइन की तरीके से ही है, क्यूब का फॉर्मूला लगाना है और सिंप्लीफाई कर लेना है, बिल्कुल इजीली कर सकते हो आप। अगर आपको साइन के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आती है साइन को सिंप्लीफाई करने में तो बिल्कुल ईजी है, अदरवाइज थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि साइन की यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिलती है। मैंने भी देखा है बच्चे क्वेश्चन करते हैं तो इसमें साइन की मिस्टेक जरूर करते हैं। तो देखो इसको सिंपल तरीके से किस तरीके से सोल्व आउट करेंगे। इस पे हमने लगाना है ए, अभी यहाँ पे फॉर्मूला मत सोचो, पहले देखो नेगेटिव यहाँ पे भी है, नेगेटिव यहाँ पे भी है, दोनों टर्म से माइनस में कॉमन ले सकता हूँ या नहीं ले सकता हूँ? बिल्कुल ले सकता हूँ। माइनस कॉमन ले लिया, अंदर क्या बच गया टू प्लस का वन बाय थ्री आर्टा और इसका क्यूब। देखो माइनस यहां से बाहर गया गया, ये भी गया, ये भी गया, अंदर क्या बच गया प्लस का टू प्लस का वन बाय थ्री आर्टा। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, अब इस पे ए प्लस बी का क्यूब लगा लो, क्या था A cube plus B cube plus three A square B plus में three A B square. Minus को साथ के साथ लेते चलेंगे, लास्ट में जो रिजल्ट आएगा माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ गया। इस तरीके से करेंगे तो गलती नहीं होगी। अगर डायरेक्टली यहाँ पे ए माइनस बी का क्यूब लगाएंगे तो आपसे मिस्टेक होने के चांसेस हैं, डेफिनेटली हैं, करके देखना बेशक से। तो चलिए ये लगाते हैं, यहाँ पे माइनस का साइन बाहर, अंदर क्या आएगा ए क्यूब है तो टू का क्यूब प्लस में वन बाय थ्री आर्टा का क्यूब प्लस में थ्री इंटू ए स्क्वेयर है तो मतलब टू का स्क्वेयर इंटू बी की जगह क्या आ जाएगा iota by three, one by three iota लिख लो या आर्टा बाय थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस में थ्री इंटू ए की जगह टू इंटू बी का स्क्वायर मतलब आर्टा बाय थ्री का स्क्वायर।
इसको कंप्लीट ब्रैकेट सिंप्लीफाई करेंगे, माइनस का साइन बाहर ब्रैकेट स्टार्ट, टू का क्यूब कितना हो गया एट, प्लस में यहाँ पे क्या आ जाएगा आर्टा का क्यूब बाय थ्री का क्यूब क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, प्लस में थ्री इंटू टू का square four into iota by three, plus में three into two into iota का स्क्वायर आर्टा स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर नाइन। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। इसको सिंप्लीफाई करो, देखो कुछ कैंसिल आउट होता है या नहीं, थ्री से थ्री कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, और आर्टा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है हमारी माइनस का वन। इसको देखो सिंप्लीफाई करो, माइनस बार एट प्लस आर्टा क्यूब को क्या लिख सकता हूँ iota square into iota upon में ट्वेंटी सेवन प्लस में यहाँ पे फोर आर्टा, यहाँ पे क्या बचा मेरा प्लस का two by three iota square. ये चीज़ आपको ध्यान से देखनी है, क्या कटा है क्या बचा है, लिख दिया। अब आर्टा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन पुट कर लो इसके अंदर, सिंप्लीफाई हो जाएगा बस। माइनस साइन एट प्लस में, यहाँ पे प्लस मत लगाओ अभी, देखो आर्टा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस का आर्टा बाय ट्वेंटी सेवन प्लस में फोर आर्टा, यहाँ पे आर्टा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस का टू बाय थ्री। समझ में आ गई? अब तो सिंपल बन गया होगा बिल्कुल। रियल वैल्यू में रियल वैल्यू ऐड कर दो, इमेजिनरी में इमेजिनरी ऐड कर दो बस। तो माइनस का साइन अंदर क्या बच गया eight minus two by three, यहाँ पे माइनस का आर्टा बाय ट्वेंटी सेवन प्लस में फोर आर्टा। सिंप्लीफाई करेंगे इसको, अपॉन में वन मान के, इसके भी अपॉन में वन, इन दोनों का एलसीएम देखो क्या आएगा, माइनस का साइन एलसीएम आ गया थ्री, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर माइनस में टू, ठीक है, और माइनस का साइन यहाँ पे देखो सिंप्लीफाई करो, इसका एलसीएम कितना आएगा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस का आर्टा और प्लस में क्या आ जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी सेवन की और फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा one zero eight iota. Clear. Minus का साइन बार ट्वेंटी फोर में से टू गया तो twenty two by three, one zero eight iota में से माइनस वन गया तो क्या बचा प्लस का वन जीरो सेवन आर्टा अपॉन में ट्वेंटी सेवन। या तो इसको एज इट इज छोड़ दो या फिर क्या करो माइनस अंदर ले दो, माइनस का ट्वेंटी टू बाई थ्री और माइनस का one zero seven iota by twenty seven. This is the answer.
आई होप आपको समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज इस पे ए माइनस बी का क्यूब लगा के भी आप सिंप्लीफाई करके देखना सेम आंसर आता है या नहीं आता है। अगर सेम आंसर आ जाए तो ठीक है, नहीं आए तो भाई आपका गलत है, मेरा ठीक ही है, ठीक है। फिर भी कोई प्रॉब्लम लगे तो आप मुझे कमेंट करके बेझिझक पूछ सकते हो। इस चैनल को शेयर करने में हेल्प करें, बहुत सारा शेयर करें, बहुत सारा सपोर्ट और लव चाहिए आपका, तभी मैं बहुत अच्छा कंटेंट आपके लिए और ला सकूंगा, एग्जाम्पल्स भी करवाऊंगा और भी चीज़ें जो हैं नई नई मैं आपके लिए करवाऊंगा। आपका बस सपोर्ट चाहिए मुझे चैनल के साथ। Thank you students for watching this video. Thanks.